ओके वेलकम स्टूडेंट्स तो यार आगे बढ़ाते हैं थोड़ा सा आज ना। हम्म, ये अगला क्वेश्चन तुम्हारे पास लेकर आ रहा हूँ मैं। जीपी हमने शुरू की थी, ठीक? तो क्वेश्चन क्या है तुम्हारे पास? The sum of first three terms of a GP is thirteen by twelve and the product is minus one. Find the common ratio and the terms. Okay, देखो तीन टर्म्स अगर आपने जीपी के मानने हैं ना, तो यहाँ हमेशा थोड़ा सा ठीक ठाक तरह के मानोगे तो जल्दी बनेगा आपको, ठीक है। ये टर्म्स लिया करना हमेशा, let let three numbers in GP are reverse GP. एक तो क्या होता है आपका ए होता है फर्स्ट टर्म, अगला ए आर होता है, है ना। इसके पहले क्या आएगा, ए अपॉन आर आएगा, ऐसा लेना हमेशा, ठीक है, फ़ायदे में रहोगे, जल्दी आएगा तुम्हारे पास। ओके, तो यार इनका जो आपको सम दिया है ना, इनका जो आपको सम दिया है वो कितना दिया है, वो दिया है A upon R plus A plus A R equal to कितना दिया हुआ है, थर्टीन बाई ट्वेल्व दिया हुआ है, ठीक है भाई। थर्टीन बाई कितना दिया हुआ है, ट्वेल्व दिया हुआ है। इतना समझने में कोई दिक्कत? और लगे हाथ इसमें आपको प्रोडक्ट भी दिया हुआ है, इनका कितना दिया हुआ है, माइनस वन, यानी कि A upon R into R, sorry into A into कितना आपका ए आर कितना दिया हुआ है, माइनस वन। देखो क्या होगा यहाँ पे, इस आर से आर निकल लिया, ठीक है। अब यहाँ से तुम्हें ए क्यूब कितना आ गया, माइनस वन आ गया, ठीक है डियर। तो यहाँ से आपके पास जो ए का वैल्यू आएगा वो कितना आएगा, माइनस वन आएगा, ठीक है। थ्री रूट्स होंगे इसके, अभी पढ़ोगे एक चैप्टर तुम्हारे पास आएगा, कॉम्प्लेक्स नंबर्स वाला चैप्टर जो आपके पास आएगा, तो उसमें से केवल हमने रियल रूट कंसीडर किया है, ठीक है। टेकिंग ओनली रियल रूट आप यहाँ पे चाहे लिख सकते हैं, टेकिंग ओनली रियल रूट, है ना। हमने कॉम्प्लेक्स नंबर, कॉम्प्लेक्स रूट नहीं लिए हैं, ओके, तो उनकी ज़रूरत भी नहीं पड़ने वाली है, ठीक है डियर। तो यार ए मिल गया, ए को उठाकर ऊपर चिपकाते हैं इधर पे इक्वेशन वन पे, बताओ क्या आएगा फ्रॉम इक्वेशन वन, बोलो जी बोलो। ए की value minus one upon R minus one minus R, यही होगा ना, इक्वल टू कितना आया, थर्टीन बाई ट्वेल्व आया, ठीक है। एलसीएम लिया जाए डियर, कितना मिलेगा, माइनस तो ठीक है, तो ये कितना मिलेगा, ऐसा मिलेगा, माइनस कॉमन लेकर आर एलसीएम ले लो, कितना आएगा dear, one plus R plus कितना आर स्क्वायर इक्वल टू कितना आया, थर्टीन बाई ट्वेल्व, ठीक है, ये आएगा। इतना आने के बाद थोड़ा सा इसको और आगे बढ़ाओ, फिर ये आपका आएगा twelve plus twelve R plus twelve R square equal to कितना, माइनस थर्टीन आर, ठीक है। सब यहाँ ले आओगे तो कितना मिलेगा, ट्वेल्व आर स्क्वायर, फिर कितना ट्वेल्व आर प्लस कितना थर्टीन आर प्लस कितना आपका ट्वेल्व इक्वल टू कितना आ जाएगा, ज़ीरो, ठीक है। तो भाई यहाँ से कितना मिल जाएगा तुम्हें, ट्वेल्व आर स्क्वायर प्लस कितना ट्वेंटी फाइव आर प्लस कितना आपका ट्वेल्व इक्वल टू कितना हो जाएगा, ज़ीरो।
चलो क्वाड्रेटिक फॉर्मूला अप्लाई करके सॉल्व करते हैं इसको, तो कितना मिल जाएगा, r equal to minus b यानी कि minus twenty five plus minus under root b square, मतलब ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर हो जाएगा ना six twenty five minus four A C, four into A और सी को इंटू करेंगे तो वन फोर्टी फोर होगा ना, ये आएगा अपॉन में कितना आया आपका टू ए यानी कि टू इंटू ट्वेल्व, ठीक है। भाई साहब आर इक्वल टू कितना मिल जाएगा तुम्हें, minus twenty five plus minus under root six twenty five minus four four जा सिक्सटीन, फोर फोर जा सिक्सटीन और वन सेवनटीन, फोर वन जा फोर और one five seventy six upon में कितना आया ट्वेंटी फोर, ठीक है। तो भाई आर की वैल्यू कितनी आ गई, minus twenty five plus minus, minus कर लो नाइन हो गए है ना, नाइन हो जाएगा, यहाँ कितना बचेगा इलेवन, इलेवन सेवन क्या फोर फोर्टी नाइन, अब ये आया रूट के साथ अपॉन में कितना ट्वेंटी फोर, बढ़िया हो गया, ठीक है डियर। Are का वैल्यू कितना मिला तुम्हें, minus twenty five plus minus seven upon twenty four, ठीक है। चलो प्लस और माइनस लेकर इसको ख़त्म करते हैं। बताओ डियर प्लस माइनस लेके कितना आएगा, मैं इसको यहाँ पे करता हूँ, ओके, यहाँ पे जगह है तो खाली लंबा काम क्यों करना अभी, ओके। देखो डियर are की वैल्यू प्लस ले रहा हूँ तो कितना आएगा, minus twenty five plus seven upon twenty four, ठीक है। आर कितना आ जाएगा, माइनस कर लो, ट्वेंटी फाइव में सेवन गया कितना हो जाएगा आपका eighteen, minus eighteen by twenty four, ठीक है। सिक्स फोर जा सिक्स थ्री जा कितना आया माइनस थ्री बाई फोर, ठीक है। और माइनस ले लो, R equal to minus twenty five minus seven upon twenty four, कितना आ जाएगा आर इक्वल टू आपका minus thirty two upon twenty four, कितने बार कटेगा एट थ्री जा एट फोर जा, यानी minus four by three, okay. R का वैल्यू आ गया तो एक आंसर हमारे पास आ गया। इसके बाद आप नंबर्स कैसे निकालोगे, नंबर्स निकालने के लिए जो आपने नंबर लिए थे ए अपॉन आर, ए और ए आर में उठाकर रख दोगे वैल्यू, आपको नंबर्स मिल जाएंगे, याद रहेगा, कर पाओगे, ठीक है। ये आपके पास आंसर आ गया और आप लोग नंबर्स खुद निकालेंगे कैसे, ए अपॉन are से और ए से और ए आर से। एक बार ए का, ए का वैल्यू माइनस तो रहेगा ही, आर का वैल्यू एक बार माइनस थ्री बाई फोर रखोगे और एक बार माइनस फोर बाई थ्री रखोगे तो आपको जी पी क्या मिलेगी, आपको जी पी मिल जाएगी four by three minus one और थ्री बाई फोर, ये नंबर मिलेंगे आपको, ठीक है, ये नंबर मिलेंगे आपको, या फिर आपको इसका रिवर्स मिलेगा three by four minus one और फोर बाई थ्री। कर पाना इसको, ठीक है, हो जाएगा। देख ले अगला क्वेश्चन तुम्हारे पास है। अगला है find the sum of the sequence seven plus double seven plus triple seven plus double seven double seven and so on, चलते रहा, ठीक है। अब यार ये बड़ा बढ़िया सा सम तुम्हें देखने को मिल रहा है, बहुत शानदार सा क्वेश्चन है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है, तो गौर करना है इस पर। ये कहता है सम निकालने के लिए अब आपके पास नए जीपी है, नए एपी है, ठीक है, ध्यान से देखो इसको, नए जीपी दिख रही है, नए एपी दिख रही है, आपको कॉमन रेशियो किसी भी हाल में इक्वल नहीं दिख रहा। भाई कॉमन रेशियो इक्वल नहीं है तो जीपी तो नहीं है। देखो कैसे करते हैं इस इस सीक्वेंस को, इस सीक्वेंस के सम निकालने के लिए क्या उपाय करते हैं और कैसे इसमें हम अपना कारोबार आगे बढ़ाएंगे, ध्यान से देखना, बहुत अच्छा क्वेश्चन है डियर। इसके जैसे एक आध और हैं वो भी करेंगे साथ साथ। देखो कहानी ये है कि एस एन तुम्हें दिया है, कितना दिया है? Seven plus double seven plus triple seven plus double seven double seven plus and so on. ठीक है, देखो करना क्या है ना डियर, सबसे पहला काम तो इसमें तुमने सेवन कॉमन लेना है। ध्यान से देखना, बहुत खूबसूरत सा सम है। सेवन कॉमन लेना है, अंदर कितना मिलेगा? One plus double one plus triple one plus double one double one plus and so on. ये आपके पास बड़ी गजब जीपी बनने वाली है। देखो कैसे बनाते हैं जीपी इसमें, ठीक है। इतना समझ में आया भाई, इतना तो समझ में आ गया तुम्हारे। तो देखो एक बड़ी कमाल चीज़ दिखाता हूँ। एस एन इक्वल टू, अगर मैं इस वाले को टेन के टर्म पे कन्वर्ट करना चाहूँ ना, टेन के टर्म्स पे टेन की जीपी बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, तो एक काम करता हूँ, पहले सेवन बाई नाइन से मल्टीप्लाई किया, डिवाइड किया, nine plus double nine plus triple nine plus double nine double nine plus, कहानी आपकी आगे चलती रही। ठीक है भाई, तो ये कितना मिल जाएगा, एस एन इक्वल टू मिल जाएगा तुम्हें सेवन बाई नाइन। अब देखो नाइन को टेन के टर्म पे लिखना बड़ा आसान है, कैसे? Ten minus one, ninety nine को आप टेन स्क्वायर माइनस वन लिख सकते हैं, ट्रिपल नाइन को आप टेन क्यूब माइनस वन लिख सकते हैं, डबल नाइन डबल नाइन को आप ten power four minus one लिख सकते हैं, और कहानी आपकी आगे चलती रह सकती है ऐसे। ठीक है, अब देखो बड़ी गजब चीज़ दिखी, बहुत ही गजब चीज़ दिखी। एस एन इक्वल टू आपको दिख जाएगा सेवन बाई नाइन, टेन अलग अलग पकड़ लेते हैं, प्लस टेन का स्क्वायर प्लस टेन का cube plus up to so on up to n terms, एक तो मुझे ये मिल गया। ठीक है, फिर सब में माइनस कॉमन लेकर अंदर मिल जाएगा one plus one plus one plus up to n terms, ये मिल गया दूसरा हिस्सा। ठीक है, और दोनों को मुझे सम करना आता है भैया, बड़े मज़े से आता है। ये देखो जीपी बन गई, ठीक है, जीपी बन गई डियर, एन टर्म्स तक की जीपी बन गई आपके पास। तो क्या होगा इसका sum, A R to the power n, R कितना है, ten square upon ten, ten, ten cube upon ten square ten, है ना, टेन का power n minus one upon R minus one, ten minus one, ठीक है, माइनस वन को एन टाइम ऐड किया कितना मिलेगा, एन मिलेगा। ठीक है भाई, तो ये एस एन का वैल्यू कितना तुम्हारे पास आ रहा है, सेवन बाई नाइन, यह है तुम्हारे पास ten upon nine into ten power n minus one minus कितना आपका एन। थोड़ा सा सलीके से पेश करते हैं, आंसर आपका खत्म हो गया है। एस एन इक्वल टू आपका आएगा टेन सेवन जा सेवेंटी अपॉन एट्टी वन, साथ में ten to the power n minus one minus कितना सेवन अपॉन नाइन एन, ये तुम्हारा आंसर हो गया। देखो कितना हल्का सा क्वेश्चन था, ठीक है, बहुत शानदार क्वेश्चन था, कोई बड़ी इसमें इशू नहीं है आपके पास कि जो ना आए तुम्हें। ठीक है, ख़त्म करो इसको। चलो अगला क्वेश्चन देखो फिर, इवेलुएट ये है भैया, ये इवेलुएट करना है, बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही बढ़िया।
हाँ कैसे बनेगा फिर ये वाला? अब देखो सिग्मा मतलब क्या होता है, सम। कहाँ से रखना है, के की वैल्यू वन से लेकर इलेवन तक। तो ये तुम्हें जो चीज़ मिली है ना भैया, क्या मिलेगी, k equal to one to eleven, two plus three raise to the power k equal to, बोलो डियर क्या, टू प्लस के का वैल्यू वन रखो, थ्री की पावर वन, पहला टर्म मिल गया। सिग्मा का मतलब सम। सेकेंड टर्म बोलो टू प्लस थ्री की पावर टू, थर्ड टर्म बोलो टू प्लस थ्री की पावर थ्री, एंड कहानी चलती रही कहाँ तक, अप टू इलेवन टर्म्स तक। इलेवन टर्म्स तक चलेंगे भैया, ठीक है, क्योंकि के का वैल्यू कितना है, इलेवन है। तो भाई पहला वाला टू है, इसके बाद ये टू है, फिर इसके बाद ये टू है, कितनी बार आएगा, इलेवन टाइम्स आएगा, क्योंकि टर्म्स इलेवन है, ठीक है भाई। उसके बाद अगला थ्री की पावर वन, थ्री की पावर टू, थ्री की पावर थ्री, ये भी कहाँ तक आएगा आपका, अप टू इलेवन टर्म्स आएगा। बढ़िया हो गया। अब देखो क्या है, टू को इलेवन टाइम ऐड किया, कितना आएगा, टू इंटू इलेवन आएगा। उसके बाद प्लस थ्री की पावर वन, थ्री की power two, power three, power four चलते रहा इलेवन टर्म्स से जीपी बन गई थ्री की, तो क्या होगा, three A R to the power N, R कितना है, थ्री है, की पावर एन कितना है, इलेवन, माइनस वन अपॉन कितना आपका R minus one, three minus one, यही तो होगा। क्यों, क्या लगाया आपने, S N equal to A R to the power N minus one upon R minus one लगाया, ठीक है डियर। तो ये कितना मिलेगा, two into eleven twenty two हो गया, प्लस थ्री इंटू थ्री की पावर इलेवन निकाल लेना पड़ेगा यार, नहीं मैं क्यों निकालना है, इतना लंबा नहीं करते हैं, इतना ही रखो, थ्री की power eleven minus one upon two, ये आ गया, एलसीएम ले लो, सही कर लो उसको, काफ़ी है इतना, ठीक है। ये कितना आएगा, twenty four plus three into three power eleven minus one upon में कितना आया आपका, टू आया, ठीक है डियर। इतना इतना छोड़ो, और अगर आप चाहो, आपकी इच्छा है तो आप थ्री की पावर इलेवन माइनस वन को सॉल्व करो, आप माइनस करो उसको, इंटू करो तो भी चलेगा, बट आपका ये आंसर इतना इनफ है। थ्री की पावर इलेवन निकालने की कोई खास ज़रूरत नहीं है यहाँ पे आपको, ठीक है डियर। इतनी बात समझ में आई आप लोगों के, इतना कर लेंगे आप। देखो अगला क्वेश्चन देखो, if fourth, tenth and sixteenth term of a G P R X Y and Z, क्या दिया है इतने से, इतने से आपको मिल गया ए फोर कितना एक्स, ठीक है, और ए टेन इक्वल टू कितना आपका वाई, और ए सिक्सटीन इक्वल टू कितना आपका जेड, ये दिया है। अपन को X Y Z G P में लेके आने हैं, तो पहले इनका मतलब लिखते हैं। ए फोर का मतलब A R cube equal to आपको एक्स मिल गया, ठीक है। ए टेन का मतलब A R power nine equal to आपको वाई मिल गया, और ए सिक्सटीन का मतलब ए आर पावर फिफ्टीन आपको जेड मिल गया, ठीक है। अपने को X Y Z G P मिलाने हैं यार, X Y Z G P में कब होंगे, जब ये ज्योमेट्रिक मीन वाली कंडीशन तुम्हारे पास आएगी। ज्योमेट्रिक मीन, मीन वाली कौन सी कंडीशन आपको पता है कि यार अगर X Y Z G P में आएंगे तो पक्का वाई कितना आएगा, रूट एक्स जेड, ये वाई इसका ज्योमेट्रिक मीन होगा, ठीक है। और वाई स्क्वायर कितना होगा, एक्स जेड होगा, ठीक है। ये जीपी की कंडीशन है, ओके। तो यार देखो बड़े आराम से मैं वाई स्क्वायर निकालता हूँ या एक्स और जेड को इंटू करता हूँ, वाई स्क्वायर के इक्वल आएगा। चलो करते हैं, एक्स जेड निकालते हैं। Now x z equal to, बताओ एक्स का value a r cube, z का value a r power fifteen, और एक्स जेड कितना आ गया तुम्हारे पास, ए स्क्वायर आर पावर कितना आपका फिफ्टीन और प्लस थ्री कितना एटीन, ठीक है। और यहाँ से मैं लिख सकता हूँ इसको, क्या लिख सकता हूँ, x z equal to a r power nine का होल स्क्वायर। देखो ए आर पावर नाइन क्या है, वाई है, तो ये कितना हो जाएगा, वाई स्क्वायर हो जाएगा। इसका मतलब क्या आ गया, एक्स जेड इक्वल टू कितना तुम्हें मिल गया, वाई स्क्वायर मिल गया। इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब हो गया x y z are in G P, ठीक है। बहुत आसान सा क्वेश्चन था, क्लियर है। इतना कर लो अभी और इतना सीख लो अच्छी तरह से। इसके बाद डियर एक क्वेश्चन तुम्हें मैं दूंगा ट्राई करने के लिए, आप उसको बनाओगे और बन जाएगा तो बेटर है, नहीं बनेगा तो आप कोई बात नहीं, आप उसको पूछें, ठीक है। देखो ये क्वेश्चन आप लोग खुद से ट्राई करेंगे एक बार। कौन सा क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन, सम निकालना है इसमें आपने, ठीक है, सम निकालना है। ये है sequence six plus double six plus triple six plus double six double six plus and so on. एक ही ट्राई करोगे आप, इसको खुद से कोशिश करना, बन जाए तो बेटर है, नहीं बनेगा तो कोई बात नहीं, बता देंगे इसको, ठीक है। इतना कर लो, काफ़ी है इतना आज के लिए, बाकी इसके बाद फिर अगले वीडियो में करेंगे, ठीक है।